थप्पड़ की गूंज सुनाई दी, जूते की गूंज नहीं सुनाई दी। आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, मैं Ratan Lal बोल रहा हूं। काम की बात लाल की क्लास में आपका स्वागत है और पेश है AmbedkarNama. दो दिन से Tripura DM Shailesh Kumar Yadav social media में चर्चा गर्म है। पूरा हैशटैग चलाया गया ShaileshYadav को सस्पेंड किया जाए, क्योंकि एक पुरोहित को थप्पड़ मार दिया, बहुत बड़ा देशद्रोह हो गया पुरोहित को थप्पड़ मारना। लेकिन आपको लिए चलता हूं ठीक एक महीना पहले, 23-24 मार्च, बिहार लिए चलता हूं। वहां क्या हुआ जरा एक बार देखिए। किसी ब्राह्मण का खून नहीं खोला। क्यों? अगर बीजेपी या उसके पार्टी सत्ता में हो और ब्राह्मण को जूते घूंसा से कूट दिया जाए, तभी ब्राह्मण लोग खून नहीं खोलते, खुश होते हैं कि हमारा पार्टी वाला मारा है, कोई सवाल नहीं उठाते हैं। चलिए लिए चलते हैं। संतोष मिश्रा नाम आपने सुना होगा, सीनियर आदमी है, कांग्रेस के विधायक हैं, उनसे राजनीतिक डिफरेंसेस रहेंगे। फोटो भी दिखाऊंगा। कौन था डीएम उस समय? चंद्रशेखर सिंह राजपूत ठाकुर। और एसपी कौन था? तिवारी। जूते से मारा था और उस पे कोई ब्राह्मण समाज का कोई भी Video नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्यों? आपकी पार्टी का आदमी अगर होगा, आपकी पार्टी की सरकार होगी तो जूते लात भूसा से ही मारेगा तो वहां आपका ब्राह्मणत्व नहीं जागता है ना, है ना? क्योंकि आप सुविधा भोगी, एहसान फरामोश, अपॉर्चुनिस्ट लोग हैं, उसमें आपका जमीर नहीं जागता है। क्या हुआ था बिहार में, अब आपको बता देता हूं सीधे। ये पहले फोटो देख लीजिए, स्क्रीन पे भी दिखाऊंगा। ये है एक वरिष्ठ सीनियर साथी संतोष मिश्रा, विधायक हैं कांग्रेस के। और ये है घटना करीब तेईस चौबीस अप्रैल बिहार की ये घटना है। और उसे पूरा उस समय आपको याद होगा तो पूरा इंटरनेट मीडिया सब छाया हुआ था पूरा मामला, ठीक है। और उसके बाद संतोष मिश्रा जब उसमें मेरा एक जूनियर दोस्त भी है सतीश, गया का एमएलए है, जीवन और मौत से जूझ रहा था, उसको मैंने अभी फोन लगाया था, उसका फोन स्विच ऑफ आ रहा है।
कई दिन आईसीयू में भर्ती था पटना में, उसको लात से उसको छाती पे मारा गया था ना। जय भीम बोला था, आपको अगर Video क्लिपिंग्स याद होगा तो लाल वो बैग टांगे हुए अंदर गया था और उसको उठा के फेंका था। एसपी डीएम की औकात कितनी थी कि वो विधानसभा में घुस के किसके इशारे पे गया था? ये ठाकुर डीएम और बावन एसपी कहाँ गया ये ब्राह्मण महासभा वाला सब? इसकी आवाज नहीं निकली है। एक ब्राह्मण सीनियर सत्तर साल के आदमी को मैंने विधायकों से बात की है पटना, और इसलिए ये प्रासंगिक हो गया है ये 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 मुद्दा उठाना कि एक अनपढ़ गवार जो कि कानून तोड़ रहा था ब्राह्मण, साढ़े ग्यारह बजे रात में मुहूर्त निकाल के, लॉकडाउन में कर्फ्यू है, उस समय सारे लोगों को गुमराह कर रहा था, तो उसके पीछे पूरा देश लग गया। डीएम अपने ड्यूटी का पालन कर रहा था। ब्यूरोक्रेट होते हैं बदमाश, मैं जानता हूं, उनको सत्ता मिलती है तो डंडा ही चलाते हैं, सब पे डंडा चलता है। तो एक अनपढ़ गवाड़ पुरोहित को एक थप्पड़ लग गया तो आपके पेट में बहुत दर्द हो गई, और एक विधायक ब्राह्मण को डीएम ने जूते से पिटवाया, और एक महीना पहले की बात है। आपका जमीर मर गया है। आप लोग मुगलों के भी गुलामी किए हैं, शक कुषाण सबकी गुलामी, सब जगह दरबारी करके जाकर भीख मांग के, और वहां पे जो भी सत्ता में आएगा उससे भीख मांगना है। जिनको मुकदमा करना होगा मेरे ऊपर जाकर कर देंगे मुकदमा। और मैं ये पूछना चाहता हूं कि ब्राह्मण समाज वो कहां था जब संतोष मिश्रा को जूते से मारा गया था विधानसभा में? कहां था वो ब्राह्मण समाज? क्यों नहीं वो डीएम के सस्पेंशन की मांग हुई और तिवारी एसपी के सस्पेंशन की मांग हुई? मांग होनी चाहिए थी ना, तो नहीं। इससे साबित होता है कि आप लोग अपॉर्चुनिस्ट लोग हैं, अपने सुविधा के लिए अपने घर, इज्जत, आबरू सबको कुर्बान कर सकते हैं। खाली ShaileshYadav यादव है, डीएम है, तो उसने एक थप्पड़ मार दिया था, दर्द हो गया। अब बावन एसपी मारा जूते से तो उसे में दर्द नहीं हुआ। इसका क्या मतलब है कि अगर बावन होगा वो मारेगा तो आप लतखोर हैं, बावन के खिलाफ नहीं बोलेंगे। क्या बोला संतोष मिश्रा ने, मैं बताता हूं। उन्होंने कहा, ये करगहर के विधायक हैं संतोष मिश्रा, उन्होंने कहा कि पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने, चंद्रशेखर सिंह ठाकुर है, राजपूत है, ने विधायकों को मारने के लिए कहा और अपशब्द का इस्तेमाल किया। जाहिर अपशब्द में क्या गाली दिया होगा आप जानते हैं, मैं रिपीट करने की जरूरत है तो बोलिए, मैं रिपीट कर देता हूं कैसे कैसे गालियां दी जाती हैं। अपशब्द का इस्तेमाल किया। डीएम के कहने पर एसपी विनय तिवारी, विनय तिवारी ने खुद मेरे सीने पर जूता रखकर मारा। विनय तिवारी ने संतोष मिश्रा के सीने पर जूता रखकर मारा।
किसी ब्राह्मण का खून नहीं खोला, क्योंकि ब्राह्मण का जूता से पीटा गया था ना, यादव के थप्पड़ में तो दिक्कत है, ब्राह्मण के जूता से लात खा लीजिएगा तब भी जो है वो ठीक है, कोई आवाज नहीं उठेगी। विधायक ने कहा कि हम तो बिल का विरोध करने आए थे, पर नीतीश कुमार ने विधानसभा में गुंडों को भेजकर पिटवाया, विधानसभा में लोकतंत्र की हत्या की गई, महिला विधायकों को बाल पकड़कर घसीटते हुए विधानसभा परिसर से बाहर निकाला गया। हम्म? घटना पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी मुख्यमंत्री पर हमला किया है। यह है, तेजस्वी यादव को छोड़ दीजिए अभी, वो तो यादव है, अभी खाली बावन बावन का खेल खिलवाते हैं। अभी एक बावन को थप्पड़ लग गया तो चोट लगा आपको, यादव मारा थप्पड़। हम कोई हिंसा और थप्पड़ मारने का समर्थन नहीं कर रहे हैं, लेकिन यही बावन सब कहाँ था जब संतोष मिश्रा को लात से तिवारी पीट रहा था, ठाकुर था वहां का डीएम और एसपी था बावन। उस समय आपका जमीर नहीं जगा, मनोबल नहीं जगा था, उस समय आपके अंदर अंतरात्मा नहीं जागा था। आज रात आठ बजे dilipmnadal और मैं मिलूंगा इसी मुद्दे पर बात करने के लिए कि लप्पड़ थप्पड़ जूता का समाजशास्त्र।